नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जब भी तेजस फाइटर जेट की बात होती है तो हम बात करते हैं कि इसका एम के टू वर्जन ऐसा होगा और भविष्य में इस तरह का फाइटर जेट आएगा और अभी भी तिरासी तेजस फाइटर जेट की डील की जा चुकी है। लेकिन दोस्तों, ये प्रोजेक्ट जो है वो बहुत ही डिले हुआ है। अगर इसकी शुरू से लेके एंड तक प्रोग्रेस को देखा जाए तो अभी दोस्तों पार्लियामेंट्री पैनल ने इसे क्रिटिसाइज भी किया है कि इसके अंदर इम्प्लीमेंटेशन के अंदर बहुत ज़्यादा डिले हुई है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों पार्लियामेंट्री कमेटी ने ये कहा है कि लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन जो कि स्टेक होल्डर के बीच में रहा है और बहुत ही कैजुअल अप्रोच रही है मॉनिटरिंग एजेंसीज के द्वारा भी, यही वजह है कि तेजस की टाइमलाइन के अंदर बहुत ज़्यादा डिले हुई है और कम से कम 30 साल लगे हैं इसकी प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करने के अंदर। और जो रिपोर्ट आई है पब्लिक अकाउंट कमेटी की लोकसभा की, उसने कहा है कि उन्नीस सौ तिरासी में इस प्रोजेक्ट को सैंक्शन किया गया था, लेकिन बहुत से रीज़न रहे जिसकी वजह से डिले आई और ये इशू रिलेटेड थे जेट इंजन को लेकर, वेपन पैकेज को लेकर, और साथ ही इसका प्रोटोटाइप बनने के अंदर भी बहुत समय लग गया। और दोस्तों इस कमेटी की रिपोर्ट को हेड किया गया था कांग्रेस एमपी अधीर रंजन चौधरी के द्वारा और लोकसभा में पेश किया गया। और इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में यह भी कहा है कि जो भी इस प्रोजेक्ट के लिए मॉनिटरिंग बॉडी थी जिसके अंदर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से और फाइनेंस से हाईएस्ट लेवल के लोग शामिल थे, वो भी पूरी तरह से इंश्योर नहीं कर पाए किसी भी तरह के कोऑर्डिनेशन को, और इसी वजह से इसके अंदर डिले हुई। और इस रिपोर्ट के अंदर इंडियन एयरफोर्स के भी सबमिशन का रेफरेंस दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि नए वेपन सिस्टम को शामिल करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जैसे जैसे समय आगे जा रहा है पुराने वेपन सिस्टम बेकार होते जा रहे हैं। चूंकि एयरफोर्स चाहती थी कि नए वेपन सिस्टम इसके अंदर ऐड किए जाएं, तो ऐसे में डिज़ाइन चेंजेस करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया था। और इस पैनल की रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि अगर शुरू के अंदर ही एक लिएजन ग्रुप बनाया जाता जो कि तालमेल रखता डिज़ाइन टीम और यूज़र के बीच में, तो इससे एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग आगे चलती रहती और इससे बहुत से इश्यू पहले ही सोल्व हो चुके होते। और साथ ही दोस्तों इसके अपोजिट भी एक रिपोर्ट का इसके अंदर मेंशन किया गया है, जिसमें डिफेंस मिनिस्ट्री रिप्लाई करती है 2007 से पहले अगर ऐसा कोई ग्रुप बनाया होता तो इसका कोई खास रिजल्ट नहीं आना था जो फेवर में होता, क्योंकि इंडियन एयरफोर्स के पर्सनल को डिज़ाइन के एरिया के अंदर कोई भी एक्सपर्टाइज नहीं थी। और साथ ही सेम टाइम पे यह भी कहा गया है कि डिफेंस मिनिस्ट्री ने अपनी रिप्लाईज के अंदर यह भी दावा किया है कि उसने इंडियन एयरफोर्स का पार्टिसिपेशन इंश्योर किया है बहुत से एलसीए प्रोग्राम के रिव्यूज़ के अंदर। और इसमें यह भी कहा गया है कि एलसीए मार्क टू यानी कि तेजस मीडियम वेट फाइटर जो इस कॉन्फ़िगरेशन का है, ये एक तरह से नया मिलिट्री फाइटर के रूप में उभर के आया है मीडियम वेट कैटेगरी के अंदर। और ऐसा तब हो पाया है कि जब हमने एलसीए मार्क वन प्रोग्राम से बहुत बड़ा लेसन सीखा है। और दोस्तों तेजस की बात करें तो एचएएल के द्वारा बनाया गया ये एक single engine highly agile multi role supersonic fighter aircraft होगा, जो कि हाई थ्रेट एयर इन्वायरमेंट के अंदर ऑपरेट करने के लिए कैपेबल होगा। तो ऐसे में दोस्तों ये रिपोर्ट जो आई है इसका अभी कोई ज़्यादा महत्व नहीं है, क्योंकि हमने ऑलरेडी Past से सीख लिया है और अभी बहुत ही अच्छा काम हो रहा है और आगे भी टाइमलाइन का ध्यान रखा जाएगा। लेकिन Past के अंदर जो डिलेज हुई हैं तो उसकी एक रिपोर्ट आई है, वो अभी कोई ज़्यादा महत्व नहीं रखती है। धन्यवाद, जय हिंद।